Welcome back in my new video. दोस्तों मेरा नाम है राहुल, मैं हूं एक Digital Marketing एक्सपर्ट और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं त्योहारों से पैसे कमाने का एक ऐसा ट्रिक जिसके ऊपर दोस्तों आप सभी लोग घर बैठे काम कर सकते हैं और हर फेस्टिवल से आप कम से कम एक दिन में 500 से 800 डॉलर या 1000 डॉलर तक की इनकम आप आसानी से घर बैठे कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये तो सभी आप लोग जानते होंगे कि इंडिया में हर धर्म के लोग रहते हैं। जितने धर्म के लोग इंडिया में रहते हैं उतने ही फेस्टिवल इंडिया में मनाए जाते हैं और जितने फेस्टिवल उतना ज्यादा आप इनकम आराम से घर बैठे कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा इसका एक सिंपल ट्रिक होता है और जो ट्रिक आज इस वीडियो में, जो प्रोसेस आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, इस ट्रिक पे ऑलरेडी कई सारे लोग काम करते रहते हैं और वो इसी ट्रैक के जरिए हर एक फेस्टिवल से इंडिया में जो भी फेस्टिवल आता है, जैसे आपको पता है कि आज 15 अगस्त है, 15 अगस्त को भी दोस्तों एक कई सारे लोगों के लिए आज इनकम का सोर्स बना होगा। इसी प्रकार से आने वाले टाइम में और भी इंडिया के अंदर बहुत बड़े-बड़े फेस्टिवल आने वाले हैं, जैसे दिवाली एक फेस्टिवल आने वाला है। इसी प्रकार से इंडिया में हर एक महीने में कोई ना कोई बड़ा फेस्टिवल आता है और अगर इंडिया के अंदर कोई भी फेस्टिवल आता है तो दोस्तों आप भी इस ट्रिक का जो प्रोसेस आज मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं, इस प्रोसेस का आप इस्तेमाल कर सकते हो और आप घर बैठे-बैठे आसानी से हर एक फेस्टिवल पे 500 से 1000 डॉलर तक की इनकम कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों पता है क्या है, जो ट्रिक, जो प्रोसेस इस वीडियो में बताऊंगा, इसको करने के लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई कोर्स वोर्स नहीं करना। आप मोबाइल फोन से भी इस ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप घर पे बैठ के कर सकते हैं। आप एक स्टूडेंट है, हाउसवाइफ है, जॉब पर्सन है, ज्यादा टाइम आपको नहीं है तो भी इस ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि इसमें आपको ज्यादा टाइम देना ही नहीं पड़ेगा। बस एक बार काम करना, एक दो घंटे आपको देना है और हर फेस्टिवल पे आप हजार या उससे कम डॉलर आप आसानी से बना सकते हैं। ज्यादा काम कर लोगे, ज्यादा डॉलर यानी कि ज्यादा पैसा आप कमा लोगे। अब ये ट्रिक कौन सा है, कैसे आप इसका इस्तेमाल करेंगे, प्रोसेस आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करने वाला हूं, तो रेडी हो जाइए और मेरे साथ जो प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं वो आप करिए, ताकि आप भी घर बैठे-बैठे इस ट्रिक का इस्तेमाल कर सकें और इंडिया में जो भी आने वाला फेस्टिवल है उससे आप अच्छा पैसे कमा सकें। चैनल पे पहली बार आए, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि इस चैनल पे मैं आपके लिए डालता रहता हूं डेली नॉलेजेबल वीडियोस जिनको आप देख सकते हैं और अपनी नॉलेज और अपनी स्किल्स को इंप्रूव कर सकते हैं। चलिए अब दोस्तों हमारे वीडियो की तरफ चलते हैं और अब मैं आपको बताता हूं कि फेस्टिवल की मदद से आप हर फेस्टिवल पे पैसे कैसे कमा सकते हैं।
देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको जाना है दोस्तों गूगल के ऊपर, और गूगल पे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए दो स्टेप लेने हैं सिंपली, बस दो स्टेप में आप पैसे कमा लोगे, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना। तो सबसे पहला स्टेप आपको कौन सा लेना है, आपको सबसे पहले सिंपली गूगल पे जाना है और गूगल पे जाने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे एक टूल का हम इस्तेमाल करेंगे जिससे हमें ये पता लगेगा कि इंडिया में कौन सा फेस्टिवल अभी आ रहा है या चल रहा है, ठीक है। वो हमें पूरा डेटा भी देगा और वो हमें फेस्टिवल की पूरी जानकारी भी देगा और उसी टूल की मदद से हम फेस्टिवल की मदद से पैसे कमाएंगे, ठीक है। तो देखिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और यहां पे दोस्तों आपको टाइप करना है गूगल ट्रेंड्स, ठीक है। गूगल ट्रेंड्स आपको टाइप करना है और सिंपली दोस्तों आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। ये हमारा पहला स्टेप होने वाला है, ठीक है। और एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले देखिए यहां तक अगर आपने इस वीडियो को देखा है ना, तो मैं आपको बस इतना ही बोलना चाहूंगा, ये एक रियल तरीका है और इस पे मैं या फिर हमारे जैसे कई सारे डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट, कई सारे लोग इस ट्रिक पे काम करते हैं और वो हर फेस्टिवल पे अच्छा पैसा बनाते हैं, ठीक है। तो अगर आप भी कोई तरीका ढूंढ रहे हैं पैसे कमाने का, तो ये आप एक बार वीडियो एंड तक जरूर देखना और उन दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना जो घर बैठे पैसे कमाना चाहते हैं, ठीक है। एंड तक देखना वीडियो, काफी मजा आने वाला है और बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। काम करोगे तो पैसा भी आपको डेफिनेटली मिलने वाला है। देखिए सबसे पहला जो स्टेप है वो है आपको गूगल ट्रेंड सर्च करना है और यहाँ पे देखिए आपको सिंपली गूगल ट्रेंड्स का जो Official website है इसका लिंक आपके सामने आ रहा है। सिंपली दोस्तों आपको लिंक के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने गूगल ट्रेंड्स ओपन हो गया और मैं आपको बताना चाहूंगा यही एक ऐसा टूल है जिससे हमें फेस्टिवल्स का डेटा मिल सकता है। ये गूगल का प्रोडक्ट है, फ्री टू यूज है, कोई भी इसको यूज कर सकता है, इजी टू यूज है। और ये जो टूल है वो आपको हर फेस्टिवल, हर उस टॉपिक के बारे में जानकारी देगा जिससे आप पैसे कमा सकते हैं, ठीक है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए सिंपली सबसे पहले आपको यहाँ पे कंट्री चूज करनी है इंडिया, क्योंकि आप इंडिया से बिलोंग करते हैं। आपकी कंट्री के अकॉर्डिंग अगर आप इस ट्रिक का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप अपनी कंट्री चूज कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको करना है क्या, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखिए अब आपको रिसेंटली ट्रेंडिंग का ऑप्शन दिखेगा और यही वो तरीका है जिससे आप पैसे कमा सकते हैं। देखिए रिसेंटली ट्रेंडिंग में आपको एक जो ट्रेंडिंग सर्च है वो दिख रहा होगा और यह है दोस्तों हैप्पी इंडिपेंडेंस डे, यानी कि आज 15 अगस्त है, स्वतंत्रता दिवस है भारत में। और इसके ऊपर अगर आप देखेंगे तो करीब आज के दिन में 2 मिलियन सर्च वॉल्यूम है, ठीक है। 2 मिलियन का मतलब समझते हैं, 1 मिलियन में 10 लाख होता है और 2 मिलियन का मतलब होता है 20 लाख लोगों ने आज कम से कम 15 अगस्त के बारे में सर्च किया, इंडिपेंडेंस डे के बारे में सर्च किया। इसके अलावा इस कीवर्ड पे और भी डिफरेंट डिफरेंट कीवर्ड्स पे लोगों ने सर्च किया होगा, ठीक है। आप यहां पे देख सकते हैं जैसे आजादी का अमृत महोत्सव 20,000 लोगों ने सर्च किया। उसके बाद दोस्तों जन गण मन, इस पे भी करीब 50,000 लोगों ने सर्च किया। उसके अलावा देखिए दोस्तों आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो 15 अगस्त 20,000 लोगों ने सर्च किया एंड यहाँ पे बॉर्डर 20,000 लोगों ने सर्च किया। उसके अलावा अगर आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए मोर ट्रेंडिंग सर्च के ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं और ऐसे और कई सारे कीवर्ड्स आपको मिल जाएंगे जिनके ऊपर आज की डेट में लोगों ने सर्च किया है। तो मेन आज का टॉपिक पता है क्या है? आज का टॉपिक है मेन 15 अगस्त। तो 15 अगस्त आपके लिए वो टॉपिक बन सकता है, एक फेस्टिवल टॉपिक बन सकता है जिसके ऊपर आप काम करके पैसे कमा सकते हो, ठीक है। तो ये पहला स्टेप आपको लेना है, इससे आपको पता चल जाएगा कि अभी इंडिया में कौन सा फेस्टिवल है और कौन से फेस्टिवल के ऊपर आपको काम करना है, या फिर अगर आप चाहें तो इसमें एक ट्रेंडिंग टॉपिक भी ले सकते हैं, ठीक है। काफी सारे ट्रेंडिंग टॉपिक आपको मिल जाएंगे, अलग-अलग कंट्रीज के अकॉर्डिंग भी आपको मिल जाएंगे। जैसे अगर आप यहाँ पे देखिए नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखेंगे तो देखिए वॉरेन बफे भी इंडिया में काफी ज्यादा सर्च वॉल्यूम पे चल रहा है। और कल की डेट की अगर हम बात करें तो कल की डेट में देखिए बिग बुल पे भी काफी ज्यादा सर्च वॉल्यूम चल रहा था। बिग बुल यानी कि राकेश झुनझुनवाला पे बहुत ज्यादा सर्च वॉल्यूम चल रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हैं राकेश झुनझुनवाला के ऊपर कल करीब करीब 5 मिलियन का सर्च वॉल्यूम आया, ठीक है। तो ये भी एक पैसे कमाने के लिए आप टॉपिक ले सकते हो, ठीक है। तो ये एक तरीका था जिसके ऊपर आप काम कर सकते हैं। और ये देखिए करीब 14 तारीख को भी 10 मिलियन लोगों ने 15 अगस्त के ऊपर सर्च किया है, ठीक है। तो पता लग गया होगा। कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, कुछ सवाल करना है, कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करना, और आपको वीडियो अच्छा लग रहा है लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, ठीक है। तो ये ट्रिक है फेस्टिवल से पैसे कमाने का। पहला तरीका आपको समझ में आ गया, स्टेप आपको समझ में आ गया। यहां तक वीडियो देखा है ना, तो अब आप आगे देखो पैसे कैसे कमाने हैं इसका इस्तेमाल करके। देखिए दोस्तों, दूसरा जो स्टेप आपको लेना है ना, वो अब आपको लेना है इस टॉपिक की मदद से पैसे कमाने के लिए। देखिए दोस्तों, उसके लिए मैं आपको दो जो है ऑप्शन दूंगा। पहला ऑप्शन है आप थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करके पैसे कमाओ। इन्वेस्ट करोगे थोड़ा सा, ज्यादा पैसा आपको मिलेगा। कम इन्वेस्टमेंट यानी कि फ्री में काम करके करना चाहते हो तो फिर आप फ्री वाला ऑप्शन भी चूज कर सकते हो, उसमें हो सकता है आपको कम इनकम मिले, या फिर अगर आप पेड वाला करोगे तो फिर आपको ज्यादा इनकम मिलने वाली है, ठीक है। तो देखिए पेमेंट करने से तो सब लोग डरते हैं क्योंकि इन्वेस्टमेंट तो किसी को करना ही नहीं है इंडिया में, सीखना भी किसी को नहीं है। तो चलिए मैं फ्री वाला ऑप्शन आपको दे देता हूं, क्योंकि फ्री वाला ऑप्शन तो आप सीख ही सकते हो। तो अगर आप फ्री वाला ऑप्शन अभी सीख लोगे तो बाद में आप उसको पेड पे कन्वर्ट कर लेना, थोड़ा बहुत इन्वेस्ट कर लेना ताकि आपको ज्यादा इनकम हो जाएगी, ठीक है। चलिए दोस्तों, अब आपको करना क्या है, देखिए यहां पे दोस्तों दूसरा स्टेप आपको लेना है, आपको इस टॉपिक के ऊपर कंटेंट को लिखना पड़ेगा, क्योंकि अगर लोगों ने इस पे सर्च किया है तो गूगल में सर्च किया है, अब गूगल में सर्च किया तो गूगल में दो ही चीजें आती हैं, पहला ब्लॉग और दूसरा वेबसाइट। तो कंटेंट लिखना पड़ेगा, ठीक है। जब तक कंटेंट नहीं होगा लोग आएंगे नहीं, और लोग आएंगे नहीं तो फिर आपको इनकम यानी कि कमाई नहीं होगी, ठीक है।
तो आपको करना क्या है, कंटेंट लिखना है। देखिए कंटेंट कहां लिखोगे, कैसे लिखना है, वो भी मैं आपको जानकारी दूंगा, टेंशन मत लो। देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पे फ्री वाला काम आपको करना है। तो देखिए आपको यहाँ पे टाइप करना है ब्लॉगर। ब्लॉगर एक आसान प्लेटफॉर्म है ब्लॉग गूगल डॉट कॉम का। इसके ऊपर आप अपना ब्लॉग फ्री में बना सकते हो और आप इसके ऊपर कंटेंट को शेयर कर सकते हो। इसके अलावा भी आप वर्डप्रेस पे भी बना सकते हैं, विक्स डॉट कॉम पे भी बना सकते हैं, वेबसाइट डॉट कॉम पे भी बना सकते हैं और ऐसे कई सारे प्लेटफॉर्म मिल जाएंगे जहां पे आप फ्री ब्लॉग को क्रिएट कर सकते हो। लेकिन सबसे इजी रहेगा आपके लिए ब्लॉगर डॉट कॉम, ठीक है। तो देखिए आपको करना क्या है, ब्लॉगर डॉट कॉम के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप ब्लॉगर डॉट कॉम के ऊपर क्लिक करोगे, ब्लॉगर डॉट कॉम आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपके सामने ब्लॉगर डॉट कॉम ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं मैंने अपना ब्लॉगर डॉट कॉम के ऊपर नए एक अकाउंट स्विच कर लिया है और वैसे इस अकाउंट पे भी दोस्तों मेरा पहले से ऑलरेडी ब्लॉगर डॉट कॉम का अकाउंट बना हुआ है। कोई बात नहीं, आपको प्रोसेस क्या करना है मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। देखिए ब्लॉगर डॉट कॉम के ऊपर जैसे आप अपना मेल अकाउंट लॉगिन करोगे, आपका ब्लॉगर डॉट कॉम का अकाउंट यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। आपको करना क्या है दोस्तों, जैसे आप यहाँ पे लॉगिन करोगे आपके सामने इस प्रकार से ऑप्शन आएगा, choose a no name of your blog. तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सबसे पहले आपको टाइटल डालना पड़ेगा। तो टाइटल में आपको करना क्या है, देखिए जैसे मैं यहाँ पे Indian, कुछ Indian फेस्टिवल, Indian फेस्टिवल इस प्रकार से मैं डाल देता हूं। स्पेलिंग हम एक बार देख लेते हैं, यहाँ पे न्यू टैब में जाके चेक करेंगे और Indian फेस्टिवल हम यहाँ पे डाल सकते हैं, या फिर अगर आपको डेट ऑफ ईयर लगाना है तो फिर आप यहाँ पे देखिए लगा सकते हैं, जैसे 2023 लगा सकते हैं या फिर दोस्तों 2022 भी आप लगा सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एक बार ये लगा के ट्राई कर लेता हूं। तो मैंने इसको कॉपी किया एंड उसके बाद आप यहाँ पे इसको पेस्ट कर सकते हैं। तो अगर हम Indian फेस्टिवल के नाम से ब्लॉग बनाएंगे ना तो फिर आपके ब्लॉग पे ट्रैफिक इजीली आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने Indian फेस्टिवल 2023 लगाया और अब आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों एड्रेस का नाम पूछा जा रहा है, तो एड्रेस के अंदर भी वही चीज आपको सेव पेस्ट करनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नेम अभी हमें यहाँ पे नहीं मिलेगा क्योंकि काफी सारे लोगों ने इसके ऊपर ऑलरेडी ब्लॉग बना लिया होगा और लिख लिया होगा और वो इसके ऊपर काम भी कर रहे होंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे 2022 लगा के देखा, चलिए दोस्तों इस पर भी नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, हम कुछ और चेंज कर लेते हैं, हमारा काम तो बन ही जाएगा। हम यहाँ पे 2024 करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ये हमें नेम मिल रहा है। वैसे कोई बात नहीं, आप इसको बाद में भी चेंज कर सकते हैं, अभी जो मिल रहा है उससे काम चला लीजिए। आपको करना क्या है, सेव बटन पे क्लिक करना है और जैसे दोस्तों सेव बटन पे क्लिक करोगे आपका ब्लॉग यहाँ पे बन चुका है। और ये देखिए अभी आपका जो ब्लॉग है ना वो है Indian फेस्टिवल 2023 के नाम से। अगर इसका नाम आप चेंज करना चाहो तो बाद में भी चेंज कर सकते हो। देखिए यहां से आपका जो नाम है वो इजीली चेंज हो जाएगा, ठीक है। आराम से आप अपना नाम चेंज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आप अपनी सेटिंग में जाके नाम चेंज कर लेना।
ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपना ब्लॉगर का अकाउंट बना सकते हो। ब्लॉगर अकाउंट बनाने के बाद अब आपको करना क्या है, इसकी जो कुछ सेटिंग्स है, बेसिक सेटिंग्स, वो भी आप एक बार कंप्लीट कर लीजिए। जैसे सबसे पहले आपको यहाँ पे पोस्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो पोस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो जो भी आपको आप, आपने यहाँ पे पोस्ट करे होंगे ना, वो पोस्ट आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। हमने कोई पोस्ट नहीं करा, कुछ नहीं दिख रहा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एनालिटिक्स का ऑप्शन दिखेगा, कॉमेंट्स का ऑप्शन दिखेगा, अर्निंग का ऑप्शन दिखेगा। यही सबसे आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे कॉन्टेंट लिखेंगे फेस्टिवल्स के ऊपर तो फिर आपको यहाँ पे मोनेटाइजेशन के लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा गूगल एडसेंस के लिए। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, पेजेस और लेआउट का ऑप्शन दिखा है, इसमें आपको कोई चेंजेस नहीं करना। थीम का ऑप्शन दिख रहा है, थीम के ऑप्शन में दोस्तों आप ये भी चूज कर सकते हैं कि आपका जो ब्लॉग आप दिखा रहे हैं वो आपका कैसा ब्लॉग दिखना चाहिए। तो ये थीम ऑलरेडी हमारी सेलेक्ट हो रखी है, ये आपके लिए ठीक है, चलेगा, कोई इशू नहीं है। और उसके बाद दोस्तों अब आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जो इसकी सेटिंग आपको चेंज करनी है वो आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए टाइटल का ऑप्शन आपको दिख रहा है तो Indian फेस्टिवल, अब मान लीजिए आपको इसके अंदर चेंज करना है 2022 ही आपको करना है, तो मैंने यहाँ पे देखिए Indian फेस्टिवल 2022 और मैं इसको देखिए थोड़ा सा और अच्छा नाम दे देता हूँ, यहाँ पे ऐप को बड़ा कर देता हूँ और यहाँ पे इंडिया को भी बड़ा कर देता हूँ। इस प्रकार से आप इसका नाम ईजिली चेंज कर पाओगे, ठीक है, Indian फेस्टिवल 2022। उसके बाद दोस्तों ब्लॉग लैंग्वेज, कौन सी लैंग्वेज में लिखना है, इंग्लिश, हिंदी, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, कंफर्टेबल जिसमें आप उस पर लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और अडल्ट कंटेंट, इसमें आपको कोई अडल्ट कंटेंट डालना नहीं है तो आप इसको वैसे के वैसे रहने दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए लोगो वगैरह कुछ लगाना है तो अपने अकॉर्डिंग लोगो लगा सकते हैं। India visible to search engine, इसको आप ऑन करिएगा ताकि सर्च इंजन में आपका जो ब्लॉग है वो जल्दी फैच हो जाए। उसके बाद दोस्तों ब्लॉग एड्रेस, इसके ऊपर अगर आप नाम चेंज करना चाहते हो तो वहां से बाद में भी चेंज कर सकते हो, या फिर दोस्तों आपको कस्टम डोमेन नेम लगाना है तो वो भी लगा सकते हैं, थोड़ा बहुत आपको पेमेंट करना पड़ेगा। एंड उसके बाद देखिए दोस्तों एच टी टी पी रिडायरेक्ट, तो ये आप ऑन रखो। एंड उसके बाद देखिए परमिशन में आपको कोई चेंजेस नहीं करना है। यहाँ पे रीडर एक्सेस में आपको पब्लिश करना है, ठीक है, पब्लिक करना है क्योंकि कोई भी आपके ब्लॉग को पढ़ सकता है। एंड उसके बाद देखिए मैक्सिमम पोस्ट आपको सेवन रखना है, इमेज और लाइट बॉक्स आइडियल पैनल ये आपको ठीक है, कोई बात नहीं है, चलेगा, जो भी सेटिंग्स है वो ठीक है। कमेंट वाली सेटिंग में भी आपको कोई चेंजेस नहीं करना है। एंड इसके बाद दोस्तों ईमेल वाली सेटिंग में भी आपको कोई चेंजेस नहीं करना है, क्योंकि जिस ईमेल से आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे उसी ईमेल से आपके सारे काम हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। यहाँ पे आपको फॉर्मेटिंग में टाइम का ऑप्शन दिखेगा, टाइम जोन का, तो इसको आप चेंज करो। और इसके अंदर आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों अगर आप इंडिया के लिए ब्लॉग लिख रहे हैं ना तो आपको इंडिया का टाइम जोन चूज करना है, ठीक है। और इंडिया का टाइम जोन दोस्तों चलता है कैलकाटा का, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इंडिया का टाइम जोन कैलकाटा का मैं चूज कर लेता हूं एंड मैं सेव बटन पे क्लिक करूंगा तो ये सेव हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और जो भी बाकी सेटिंग्स है उनको आप रहने दीजिए, ऐसे कैसे आपको कोई चेंजेस नहीं करना। यहां तक आपको कंप्लीट समझ में आ गया। अभी भी कोई डाउट है, कंफ्यूजन है, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं आपके सवालों के जवाब देने की जरूर कोशिश करूंगा। अच्छा लग रहा है वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। Swaljawab डॉट कॉम पे जाके आप हमारी टीम से सवाल जवाब भी कर सकते हैं, अपनी प्रोफाइल बना के वहां पे आप भी पैसे कमा सकते हैं।
तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप जाके Swaljawab डॉट कॉम को भी ज्वाइन करिएगा, ठीक है। तो यहां तक दोस्तों आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। और ये हमारा दूसरा स्टेप है Indian फेस्टिवल्स पे काम करके पैसे कमाने के लिए। कंटेंट अब आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। देखिए फ्री वाला ब्लॉग मैंने आपको बनाना सिखा दिया, अगर आप इसको पेड बनाएंगे ना वर्डप्रेस पे तो फिर आपके लिए वो और भी आसान रहेगा, क्योंकि पेड वाले ब्लॉग पे आप अलग-अलग फेस्टिवल्स पे अलग-अलग ब्लॉग को ज्यादा कंटेंट को इजीली लिख सकते हैं, ठीक है। तो जितना कंटेंट आप लिखोगे उतना ज्यादा आपका ब्लॉग रैंक करेगा, उतने ही ज्यादा लोग आपके ब्लॉग पे आएंगे, वो आपके ब्लॉग पे आगे कंटेंट को रीड करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपना दूसरा स्टेप भी इजीली कंप्लीट कर सकते हैं। एक अपना फ्री ब्लॉग आप इजीली बना सकते हैं कंटेंट को लिखने के लिए। अब आपको देखिए मेन जो टेक्निक है, जो ट्रिक है, वो क्या इस्तेमाल करनी है वो मैं आपको जानकारी दे देता हूं, और यही इसका मेन जान है, ठीक है, जहां से आपको पैसे मिलेगा। देखिए अब आपको करना क्या है, जो आपने फ्री ब्लॉग बनाया है ना, इस ब्लॉग के ऊपर आपको Indian फेस्टिवल्स के बारे में लिखना पड़ेगा। सिंपल सी ट्रिक है, कॉन्सेप्ट है, ठीक है। और देखिए लोग क्या करते हैं मैं आपको बताता हूं। जैसे मैं आपको लेके चलता हूं, एक, एक टैब पे लेके चलता हूं, ये एक टैब है, ठीक है। अब यहां पे देखिए मैं लिखता हूं 15 अगस्त, ठीक है, 15 अगस्त मैं लिखता हूं और मैंने सर्च बटन पे क्लिक किया। जैसे मैं सर्च बटन पे क्लिक करूंगा, सबसे पहले तो आप यहाँ पे देख लो 15 अगस्त, इसके ऊपर काफी सारी टॉप स्टोरीज आ रही हैं गूगल के ऊपर, और स्टोरीज से भी आप वैसे पैसे कमा सकते हो, ठीक है। तो ये टॉप स्टोरीज आ रही हैं। अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखोगे ना तो देखिए इसके ऊपर बड़े-बड़े ब्लॉग्स ने इसके ऊपर ब्लॉग लिख रखा होगा, जैसे विकिपीडिया ने लिख रखा है, यहाँ पे देखिए टाइम्स ऑफ इंडिया ने लिख रखा है। अगर आप और नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए यहाँ पे कई सारे लोगों ने वीडियोस भी पोस्ट करे हैं। उसके अलावा देखिए यहाँ पे काफी सारे ब्लॉग्स ने, एक ये और ब्लॉग है इसने भी लिख रखा है, ये और ब्लॉग है Indian एक्सप्रेस, इसने भी लिख रखा है, ये न्यूज ब्लॉग है, ठीक है। उसके अलावा भी देखिए यहाँ पे बिजनेस स्टैंड डॉट कॉम इसने भी लिख रखा है। अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए आपको और भी काफी सारे ब्लॉग्स मिल जाएंगे जिसने 15 अगस्त के बारे में लिखा है। ये देखिए India TV news dot com, इसने भी 15 अगस्त के बारे में लिखा है। तो लोग क्या करते हैं, गूगल में आते हैं और 15 अगस्त के बारे में कई सारी चीजें सर्च करते हैं। जैसे वो न्यूज सर्च करते हैं और 15 अगस्त के बारे में सर्च करते हैं कि क्या था, क्या हुआ था इस दिन, कैसे हुआ था, कैसे नहीं हुआ, वो सर्च करते हैं। कुछ लोग इमेजेस को भी सर्च करते हैं, कुछ लोग वीडियोस को भी सर्च करते हैं। अलग-अलग तरह से लोग 15 अगस्त के बारे में सर्च करते हैं। इसी प्रकार से अलग-अलग फेस्टिवल्स के बारे में गूगल पे लोग आते हैं और अलग-अलग फेस्टिवल्स के बारे में अलग-अलग जानकारी जुटाने की कोशिश करते हैं। जैसे दिवाली के बारे में पढ़ेंगे, उसकी इमेजेस को लेंगे, उसके वीडियोस के बारे में लोग सर्च करेंगे। तो वही कंटेंट आपको पैसे कमाने की परमिशन देगा, ठीक है।
तो अब आपको करना क्या है, देखिए आपका जो फ्री ब्लॉग आपने बनाया था ना, उसके ऊपर आपको 15 अगस्त से रिलेटेड कंटेंट पोस्ट करना है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको पता है क्या ध्यान रखनी है दोस्तों, अगर आप कोई भी ब्लॉग पोस्ट कर रहे हैं ना तो उस चीज का ध्यान रखना, कम से कम आपको 48 घंटे पहले पोस्ट करना है, मतलब दो दिन पहले, ताकि आपका ब्लॉग क्रॉल हो जाए, आपका SEO भी 48 घंटे में काम करेगा। अगर आप क्रॉलिंग फास्ट करवाना चाहते हो तो फिर आपको गूगल वेबमास्टर में जाके अपने ब्लॉग को फास्ट क्रॉल करवाने के लिए सबमिट करना पड़ेगा, ताकि आपका ब्लॉग जल्दी गूगल में रैंक कर जाए, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों इस पे आपको कंटेंट लिखना है। तो यहाँ पे देखिए न्यू पोस्ट, न्यू पोस्ट पे आपको क्लिक करना है और न्यू पोस्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टाइटल देना है। टाइटल आप कैसे देंगे, जैसे यहाँ पे 15 अगस्त आप लिखिए, Indian फेस्टिवल की जगह आप यहाँ पे 15 अगस्त 2022 लिखिए एंड उसके बाद दोस्तों आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे आप टाइटल कैसे लिखेंगे उसका आइडिया आप ले सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे काफी सारे ब्लॉग्स लिख रखे होंगे, काफी सारे वीडियोस आ रखे होंगे, इनके अकॉर्डिंग ही आप अपना एक जो है इजीली टाइटल बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे 15 अगस्त 2022, उसके बाद आप यहाँ पे देखिए क्या लिखोगे, जैसे बेस्ट विशेष, ठीक है, बेस्ट विशेष फॉर फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ पे और क्या लिख सकते हो, यहाँ पे लिख सकते हो Indian फेस्टिवल, ठीक है, Indian फेस्टिवल। उसके अलावा आप क्या लिखोगे यहाँ पे टाइटल में, ये देखिए मैं इसको और थोड़ा सा लिख देता हूं, इसको एक बार मैं कॉपी कर लेता हूं। कॉपी करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे टाइटल पेस्ट करना है और यहाँ पे देखिए इंडिपेंडेंस डे भी लिखना है, ठीक है, इंडिपेंडेंस डे 2022, इसको आपने कॉपी किया, यहाँ पे आए और यहाँ पे देखिए आप इसको इस प्रकार से पेस्ट करिएगा एंड ये आपका कंप्लीट टाइटल लिख चुका है। इस प्रकार से दोस्तों आपको टाइटल लिखना है। आप चाहें तो इसके बीच में हिंदी भी लिख सकते हैं, स्वतंत्रता दिवस 2012 की बेस्ट विशेष आपके फ्रेंड्स के लिए या फिर आपके दोस्तों के लिए, इस प्रकार से आप इसको हिंदी में भी लिख सकते हो। उसके बाद दोस्तों अब आपको करना क्या है, टाइटल आपने लिख लिया। टाइटल लिखने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यही जो टाइटल है ना इसको आप यहाँ पे कॉपी करो और यहाँ पे आपको पेस्ट करना है। यहाँ पे आप इसको बोल्ड करो एंड इसको आपको करना क्या है, सेंटर में लेके जाना है। ये देखिए सेंटर में लेके गए एंड इसको देखिए आपको हेडलाइन बनानी है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि जो पहला चीज जो आपका होता है ना कंटेंट, वो आपका हेडलाइन होता है और ये according to SEO rules and regulation है, ठीक है। आपको SEO के रूल्स एंड रेगुलेशन भी यहाँ पे आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे। अब आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों यहाँ पे अगर कंटेंट लिखना चाहें तो आप अपना कंटेंट लिख सकते हैं। तो इसमें हमने बेस्ट विशेष के बारे में लिखा है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसी को हम यहाँ पे सर्च करेंगे 15 अगस्त इंडिपेंडेंस डे विशेष करके।
मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब इसकी देखिए आपको विशेष कैसे लेनी है। जैसे यहाँ पे देखिए काफी सारी विशेष आपको गूगल पे मिल जाएगी। जैसे यहाँ पे आप कुछ भी नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो देखिए काफी सारे ब्लॉग्स के ऊपर आपको विश मिल जाएगी जहां से आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे आपको सबसे पहला मिल रहा है, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद देखिए कंटेंट आपको लिखना पड़ेगा, काफी बड़ा कंटेंट लिखना पड़ेगा आपको। मैं तो सिर्फ ट्रिक दे रहा हूँ, ठीक है, इस ट्रिक का आपको खुद से इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए कंटेंट आपको मिल गया विशेष का, तो मैं क्या करूंगा इसको कॉपी कर लूंगा और एक मैं आपको और टूल देता हूं जहां से आप अपना कॉपी पेस्ट को भी अपना खुद का निजी कंटेंट बना सकते हैं। और इसको पता है क्या बोलते हैं, कंटेंट रीराइटर, ठीक है। कंटेंट रीराइटर आप गूगल में सर्च करो, यहाँ पे आपको आना है और यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको एक टूल के ऊपर क्लिक करना है, article rewriter tool dot com, ठीक है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों आपने जो टूल है वो खुल गया। यहाँ पे आपने जो कॉपी किया था उसको पेस्ट कर दो, ठीक है। और यहाँ पे आपको कैप्चा लिखना है, ठीक है। मैंने कैप्चा लिखा एंड उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, रीराइट टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे दोस्तों रीराइट टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करोगे, जो विश थी आपने कॉपी किया ना, वो विश आपकी चेंज हो चुकी है और ये अब आपका खुद का कंटेंट बन गया। ये आपको कॉपी राइट क्लेम नहीं देगा। अब आपको करना क्या है, दोबारा से यहाँ पे आना है और यहाँ पे देखिए आपको थोड़ा नीचे जाना है और यहाँ पे इसको पेस्ट करना है, ठीक है। आपका पेस्ट हो गया। अब आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे एक इमेज भी लगानी पड़ेगी, ठीक है। तो इमेज कैसे लगाओगे, जैसे मैंने यहाँ पे गूगल पे गया और यहाँ पे दोस्तों आपको इमेज पे क्लिक करना है और इमेज पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या है, टूल्स के ऊपर जाना है और यहाँ पे देखिए दोस्तों क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस के ऊपर आपको क्लिक करना है और एक इमेज आपको यहाँ से डाउनलोड करनी पड़ेगी। जैसे मैं क्या करता हूँ दोस्तों, यहाँ से कोई एक इमेज डाउनलोड कर लेता हूँ। जैसे मैंने ये वाला इमेज यहाँ पे डाउनलोड किया, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और मैं इसको पेस्ट कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने इसको कॉपी कर लिया एंड उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको आना है, यहाँ पे इंसर्ट इमेज के ऊपर क्लिक करना है, अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर करना है और उसके बाद दोस्तों चूज फाइल करना है, ठीक है। बहुत सिंपल है, आसान से कोई भी कर लेगा। अगर आप लिखोगे खुद से तो फिर आपका ब्लॉग डेफिनेटली रैंक करेगा, काफी अच्छा पैसा आपको हर फेस्टिवल पे मिल जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों हमारी इमेज यहाँ पे अपलोड होगी, सिंपली सेलेक्ट बटन पे क्लिक करना है और ये देखिए हमारा जो इमेज है वो यहाँ पे पब्लिश हो चुका है। आप चाहें तो इस इमेज को देखिए इस प्रकार से बड़ा कर सकते हैं। हो गया आपका काम, ठीक है। अब आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, इस इमेज के ऊपर आपको जाना है, सेटिंग्स के ऊपर आपको क्लिक करना है और ऐड टेक्स्ट में आपको यहाँ पे देखिए सेम चीज आपको यहाँ पे पेस्ट करनी है, ठीक है। तो आपका काम हो गया, आपकी इमेज भी लग गई और आपका जो विशेष वाला ब्लॉग था वो भी लिख गया। अगर आप इसका प्रीव्यू देखना चाहते हो तो देखिए प्रीव्यू के ऊपर आप क्लिक कर सकते हो और जो आपने लिखा है ना वो आप अपना ब्लॉग को प्रीव्यू में देख सकते हो, ठीक है। प्रीव्यू पोस्ट करके मैं इसको देख लेता हूं, देखिए कैसा ब्लॉग हमारा लिखा है। तो देखिए मैंने प्रीव्यू के ऊपर क्लिक किया, मैं एक बार वापस से रिफ्रेश करके देखता हूं तो मेरा प्रीव्यू मुझे दिख जाएगा। ये देखिए इस प्रकार से आपका प्रीव्यू आपको दिखेगा।
आप देखिए, मैंने तो दोस्तों आपको एक शॉर्ट ब्लॉग लिखना दिखाया है, एक शॉर्ट ट्रिक मैंने आपको बताया है। अगर आप इससे आ, सही तरीके से आप इसके ऊपर काम करोगे और सही तरीके से आप लॉन्ग टेल कंटेंट लिखोगे इस फेस्टिवल के बारे में, तो फिर आपको यहाँ पे ट्रैफिक मिलेगा गूगल से, ठीक है। अगर आप इसका SEO सही करोगे, लॉन्ग टेल आप कंटेंट लिखोगे, जितना ज्यादा बड़ा कंटेंट ब्लॉग आप लिखोगे उतना ही आपके पास ट्रैफिक आएगा। दो मिलियन में से या दस मिलियन में से एक मिलियन ट्रैफिक भी आ गए ना, तो एक दिन में आपका हजार डॉलर क्या दो हजार डॉलर आसानी से बन जाएगा, ठीक है। तो उसके ऊपर आपको काम करना है। एंड मैं आपको बताऊं दोस्तों, अगर आपके पास नॉलेज है, आपके पास SEO आपको आता है ना, SEO देखो बड़ी चीज नहीं है। आप गूगल पे जाओ, यूट्यूब पे जाओ, नील पटेल के चैनल पे जाओ, हमारे चैनल पे जाओ, SEO सीखो, ठीक है। SEO अगर आपने सीखा, कंटेंट लिखा और आपने गूगल में इस प्रकार से विशेष या फिर दोस्तों फेस्टिवल ब्लॉग्स को रैंक करवा दिया ना, तो हर फेस्टिवल आपको 500 से 700 डॉलर 100% में गारंटी दे सकता हूं, दे के ही जाएगा। लेकिन काम तो भैया आपको ही करना पड़ेगा और मेहनत भी आपको ही करनी पड़ेगी। मैंने तो जो तरीका था, जो ट्रिक था वो बता दिया, क्योंकि इस ट्रिक पे मेरे जैसे कई सारे लोग काम करते हैं। ऐसे कई सारे ब्लॉगर्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ फेस्टिवल ब्लॉग्स को रन करते हैं और फेस्टिवल ब्लॉग्स की मदद से ही उनका दो से तीन हजार डॉलर का रेवेन्यू होता है हर महीने, क्योंकि इंडिया में फेस्टिवल्स की कमी नहीं है। तो जितने फेस्टिवल्स उतना ट्रैफिक और उतना पैसा, ठीक है। तो आपके पास एक मौका है एक शॉर्ट टाइम में काम करने का, कम टाइम में काम करने का और अच्छा पैसा कमाने का। इसमें आपको ज्यादा ब्लॉग भी नहीं लिखना पड़ेगा, कम ब्लॉग लिखो, फेस्टिवल्स पे लिखो और पैसा कमाओ, ठीक है। अब आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों वापस से ब्लॉगर डॉट कॉम पे जाना है। ये ब्लॉग आपको सिंपली पब्लिश बटन पे क्लिक करना है, कंफर्म बटन पे क्लिक करना है, पब्लिश हो गया आपका ब्लॉग। जैसे दोस्तों पब्लिश होगा, यहाँ पे देखिए इस प्रकार से आपका ब्लॉग आ गया और इस पूरे प्रोसेस के अंदर एक पैसा नहीं लगा, सिर्फ मैंने आपके 30 मिनट लिए होंगे। उस 30 मिनट में मैंने आपको ट्रिक बता दी, काम आपको करना पड़ेगा। ये 30 मिनट आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट थे। अगर आपको अच्छा लगा आज का वीडियो तो लाइक करो, ये वीडियो कम से कम आप 2 से 4 हजार लोगों तक शेयर करो। 2-4 हजार लोगों तक शेयर होगा, कम से कम 2-4-5 लाख व्यूज तो आएंगे। 1 मिलियन व्यूज आप ला के दोगे तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी, क्योंकि 1 मिलियन व्यूज के लायक ये कंटेंट मैंने आपके लिए बनाया है, लेकिन व्यूज लाना तो आपका काम है। अगर आप लाइक नहीं करोगे, कमेंट नहीं करोगे, शेयर नहीं करोगे तो व्यूज नहीं आएंगे। और इसी प्रकार के कंटेंट मैं आपके लिए नहीं बना पाऊंगा, क्योंकि मुझे तो मोटिवेशन ही नहीं मिल रहा, मेरे तो 2-4 हजार व्यूज आते हैं। तो भैया शेयर करो इस वीडियो को, ठीक है। अच्छा लगा लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताना।
इस ट्रिक पे आप आज एक बार प्रैक्टिकल करके देखो। मेरे 30 मिनट अगर आपने इस वीडियो को देखा है ना, तो आप, आप 30 मिनट खुद से लगाओ और किसी एक फेस्टिवल के बारे में आप सर्च करो, ब्लॉगर डॉट कॉम पे बनाओ, विक्स डॉट कॉम पे बनाओ, या फिर खुद का एक डोमेन लो, खुद का एक होस्टिंग ले लो और वर्डप्रेस पे अपना ब्लॉग बना लो। उसके ऊपर आप लिखना शुरू कर दो, 100% आपको सफलता मिलेगी, आप घर बैठे पैसे कमा पाओगे। ठीक है, तो ट्रिक शानदार था, अब आपको अप्लाई खुद से पर करना पड़ेगा। तो इसी उम्मीद के साथ दोस्तों इस वीडियो को मैं यही फिनिश करता हूं। आपको मिलता हूं अगले वीडियो में। किस टॉपिक पे आपको अगला वीडियो चाहिए मुझे कमेंट करके बताना दोस्तों। आपको मैं एक और बात बताना चाहूंगा, अगर आप दोस्तों मेरे साथ Digital marketing सीखना चाहते हैं, आप एफिलिएट मार्केटिंग सीखना चाहते हैं, आप ड्रॉप शिपिंग सीखना चाहते हैं, तो मैंने आपको कई सारे ग्रुप्स के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। आप हमारे ग्रुप्स को जाके ज्वाइन कर सकते हो, हमारी फ्री क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप हमारी टीम के साथ बात करना चाहते हैं, हमारे सवालों के जवाब आप लेना चाहते हैं, तो फिर आप Swaljawab डॉट कॉम पे विजिट कर सकते हैं। वहां पे आप अपनी प्रोफाइल भी बना सकते हैं, हमारी टीम से सवाल भी कर सकते हैं। आप अपनी प्रोफाइल बना के वहां पे Swaljawab डॉट कॉम पे खुद भी पैसे कमा सकते हैं, क्योंकि Swaljawab डॉट कॉम इंडिया का नया Social media प्लेटफॉर्म है जो आपके लिए हम लोग बना रहे हैं। तो विजिट करिए, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आज का वीडियो बस यहीं तक था दोस्तों। वीडियो को पूरा देखने के लिए, मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का मेरे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।